हर दोस्तों और वल्कम दोस्तों आप देख रहें देशी मेसी को दोस्तों आज की इस वीडियो में काफी इंटरस्टिंग टॉपिक के बारें बात करने वाले हम लोग कि आप अपनी ब्लॉग ये वेबसाइट को गूगल एटसंस कैसे वन टाम में अप्रोवल ले सकते हैं वीडियो को लास्ट तक कर देखिए ताकि इन 10 चीजों में बताने वाला हूं गूप लेने के लिए इन चीजों का फोलो करें एक्जैक्ट जैसा मैं बता रहा हूं आपको अप्रोवल के लिए डालें मैं 1000 परसंट गारेंटी लेता हूं कि वह अप्रोवल आपको मिलेगी अब खुद मुझे इस वीडियो में कमेंट करके जाएंगे अगर आपको मिल जाती है तो प्लीज कमेंट जरूर कर देखिए तो जो मैं बताने वालों उसे ध्यान से देखिए और वीडियो को लास्ट तक कर देखिए ताकि सरी चीजों का अच्छे समझ लें देना अपने ब्लॉग या वेबसाट को अपने वालों के लिए समिट करें गूगल एक्सिंस में सबसे पहला नमर वान पर आता एन अप टेक्स्ट जब भी आप ब्लॉग पर कुछ पोस्ट कर रहे हैं तो कोसिस यह किजिए कि हर पोस्ट पे आप मिनिमम फाइफ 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 लिखा हो नमर दो की बात करें इंप्रूब ये ब्लॉग डिजाइन तो अंडरस्टाइड अब अपने ब्लॉग के थीम को जो है उसे अच्छे वाले थीम यूज किजिए सिंपल नीट एन क्लीन की उसकिजिए उसे ज्यादा कॉम्प्लिकेटट ना बनाए ताकि लोगों को समझने में दिक्कत हो उसे परसानी हो आपकी ब्लॉग पे ना मतलब एक बार आए तो उसे दुबारा आने का दिल करें इस तरह का ब्लॉग कर डिजाइन बनाए ज्यादा कॉम्प्लिकेटट ना बनाए सिंपल एंड प्रफेशनल बनाए ठीक है नमबर थाट की बात करें त यूज कीवर्ड फोर टैटल कीवर्ड यूज कर सकते हैं अब आप में टैटल के लिए टैटल जिसे देख सकते हैं यहाँ फोर्टस ऑफ रिट टैचिंग अक्षंट डानलोड फ्री ये एक कीवर्ट हो तो कोशिज कीजिए कि अपने ब्लॉग के जो पोस्ट करें उस टैट कर सकते हैं मैं आने वाली वीडियो में वह भी बता दूँगा अच्छे से कीवर्ड अच्छे सच करें फिर अपने ब्लॉग पर पोस्ट पर जाए देना पोस्ट कर सकते हैं राइट देन नमबर फाइब की बात करें तो राइट हाई क्वालिटी कॉंटेट अब जब भी प अच्छे से सजा करें देख सकते हैं काफी नीट एन गीन अप मेरा खुद वेपसाइट देश में से को डाट इन को आपन करें इससे आप समझ करके अच्छे से वेपसाट को देखे देन आप अप्रूबार के लिए समिट करें अब खुद देख सकते हैं कितना सारा एड्स म कोई दूसरा एड्स सर्विस चला रहे हैं जैसे बीट्वाटाइजर है और भी बहुत सारे हैं तो उससे पहले आप टिसकेनेट कीजिए देन आप गूगल एड्सें से समिट कीजिए ठीक है ऐसा नहीं कि आप किसी और नेट्वर के साथ जूड़े होगा है आप गूगल ए कि आपने ब्लोग पे जब भी अप्रूबल कर रहे है ब्लोग को तो कम से कम आपके ब्लोग पे दस से पंदरा पोस्ट होना चाहिए हर हर पोस्ट में 500-600 वर्ट लिखा होना चाहिए जो कि नमबर वन में आपको बता है कि अनफ टेस्ट है ना तो साथ नमबर भी लागू हो आप जो इमेल एड़ी यूज कि है आपको जो भी डाटा है गूगल पे वह आपको एटीन पलस होनी चाहिए गूगल एट्स से अप्रूबल लेने के लिए मतला आप 14 साल के 15 साल के तो गूगल एट्स से अपको अप्रूबल नहीं मिले दिए डन दिन चेक यूर उस कॉंटेंट टाप को एक बर अप्रूबल समिट करने से फिले चिक कर लिए किजिए क्या चिक किजिए गा मैं को बता रहा हूँ पॉर्नोग्राफी एडल्स मैटरियर इस तरह के इमेजेज या फिर इस तरह का कॉंटेंट नहीं होना चाहिए अपके ब्लॉग पे है समझ से या फिर वाटवर कहीं भी आप पर्चेस नहीं किए वह इमेज कर लिए अपने ब्लॉग पर जीए नहीं वह नहीं चलने मारा है आप कोशिच कि यह कॉपिराट इमेज ना यूज करने के अगर आपको यह भी नहीं पता कि कॉपिराट अगर गूगल से इमेज ने लेंग यूज डॉप लेवल डॉमीन जी हाँ आपका जो डॉमीन नेम है वह कोशिच किजिए कि डॉट कॉम ये डॉट इन रेखने के हाइट्वालिटी जैसन डॉट टिक है चल रहा है डॉट यूए चल रहा है आजकल बहुत सारा कुछ आगे ना सस्ते में मिलते हैं लोग लिए ना तो आपको प्लॉटम होगी अप्रूवल लेने के लिए नमबर तो आप एवाइडी किजिए डॉमीन में ठीक है और हाइट पॉलेटी कॉंटेट के डॉमीन लेने के कोशिच किया अगर ये भी आपको नहीं पता कि डॉमीन लेने में कुछ एडिये कुछ जानकार तो थाउजन परसन मैं गारेंटी लेता हूँ कि आपको अप्रूवल मिले कि गूगल एक्शन से फिर भी अगर किस्तर को प्रसानी आ जाती है को दिक्कात आती है तो मुझे कमेंट कर सकते हैं मैं उस कमेंट का जवाब दूगा आपके साथ बना रहूँगा कि आपके साथ क के लिए बाइ